का एक्यूप्रेशर पॉइंट सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आप लास्ट तक वीडियो को जरूर देखा करें जिससे आप पूरी जानकारी ले पाए। आज मैं बताने वाली हूँ सिंपल सी एक थेरेपी, sujok therapy के अनुसार एक्यूप्रेशर पॉइंट Headache के लिए, आईज के लिए, नोज के लिए और टूथएक के लिए। मीन्स जिनको भी सर में दर्द होता है या आंखों की कोई भी प्रॉब्लम है आपको, या नाक की कोई प्रॉब्लम है, या दांतों में आपके दर्द है, उसके लिए हम सिंपल तरीके से एक्यूप्रेशर थेरेपी में देखेंगे कि कौन सा पॉइंट आता है। और इसमें एक खास बात यह है कि जिनको प्रॉब्लम है वो तो जरूर इसको करें ही, और जिनको प्रॉब्लम नहीं है और इसको प्रिवेंट के तौर पे किया जाता है। तो सबसे पहले हम समय को खराब ना करते हुए इसका पॉइंट को मार्क कर लेते हैं। तो sujok एक्यूप्रेशर थेरेपी के अनुसार जो हमारा थंब होता है, ऊपर वाला भाग हमारे फेस को रिप्रेजेंट करता है। ये हमारे दोनों ही अंगूठे पे इस फेस का एक्यूप्रेशर पॉइंट है। मैंने यहाँ पे अभी जस्ट मार्क किया है, एक बार आपको बताती हूँ। तो ये जो मेरा, मैंने अभी यहाँ पे लेफ्ट हैंड का बता रही हूँ, तो आप इसको अपने लेफ्ट हैंड में राइट एंड लेफ्ट साइड का ऑर्गन्स को आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं अपने आप से। तो जैसे कि मैं आपको सबसे पहले आई का एक्यूप्रेशर पॉइंट बताऊंगी। तो ये जैसे मैंने मार्क किया हुआ है, ये मैंने लेफ्ट हैंड लिया है, तो जो इधर वाला पॉइंट है ये हमारे राइट आइज का पॉइंट है, क्योंकि जब आप अंगूठे को इस प्रकार रखते हैं तो ये जो इधर वाला भाग हो जाता है ये हमारे राइट साइड का है, और यहाँ पे जो एक पॉइंट और है ये हमारे लेफ्ट आइज को रिप्रेजेंट करता है। तो I hope ये आप अच्छे से समझ गए होंगे आंखों का एक्यूप्रेशर पॉइंट। ये हमारा राइट आइज, ये हमारा लेफ्ट आइज। अगर किसी को राइट आइज में प्रॉब्लम है, जैसे कभी आंख लाल हो गई है, आंखों से पानी आ रहा है, या दोनों ही आंखों में प्रॉब्लम है, अगर आपको ड्राइनेस है, आंखों से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, बच्चों की जो आंखें चश्मे का नंबर जो बहुत जल्दी बढ़ जाता है, अगर आप रोजाना भी दो मिनट करते हैं यहाँ पे एक्यूप्रेशर पॉइंट, आप देखेंगे नियमित अभ्यास से आप बहुत सारी आंखों की जो समस्या होती है उससे बच सकते हैं। तो ये जो हमारा राइट आइज है, जिनको जैसे राइट आइज में वर्क करना है, उपचार करना है, ये जो एक्यूप्रेशर की जिमी है इसकी सहायता से आप यहाँ पे एक से दो मिनट स्टिमुलेट करेंगे। तो मैं आपको यहाँ बताऊंगी यहाँ पे हमको मैग्नेट कैसे लगाना है, जिनके पास मैग्नेट नहीं है वो कैसे कर सकते हैं, तो इसको आप पूरा जरूर देखें। तो यहाँ पे हमने स्टिमुलेट कर लिया है और ये हम कर लेंगे लेफ्ट आइज के लिए। जिनको भी लेफ्ट आइज में प्रॉब्लम है तो ये वाला पॉइंट दबाएंगे। तो ये हमने दोनों को जैसे स्टिमुलेट कर लिया आइज के लिए। सेम आप ये राइट हैंड का मेरा थंब है, तो अब यहाँ पे आप कैसे इसको करेंगे, ये हमारा हो जाएगा राइट आइज, ये हमारा हो जाएगा लेफ्ट आइज। जिस साइड का बॉडी का पार्ट है आप अपने आप इसको एक बार में अच्छे से समझ सकते हैं। तो ये मैंने आपको आइज का एक्यूप्रेशर पॉइंट बताया है। दोनों ही आपको अंगूठे पे स्टिमुलेट करना है एक से दो मिनट के लिए। जब दोनों आंखों में प्रॉब्लम है तो दोनों साइड को यहाँ पॉइंट को आप प्रेस करेंगे और इस वाले हाथ के भी दोनों पॉइंट को प्रेस करेंगे। तो ये हमने अभी लोकेट कर लिया और स्टिमुलेट कर लिया। आइज का पॉइंट हमारे आता है इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर के बीच की जगह पे। तो ये जो इंडेक्स फिंगर है और मिडिल फिंगर है, इसको आप ये जो एक्यूप्रेशर की जीमी है इसकी सहायता से आप यहाँ पे एक से दो मिनट के लिए इसे चला लेंगे।
और जो ये हमारा पॉइंट आता है, मैं यहाँ पे आपको मार्क करके दिखा देती हूँ आइस का। इस जगह पे हमारे आइस का पॉइंट आता है, आप देख पा रहे होंगे। यहाँ भी हमको एक से दो मिनट के लिए प्रेस करना है। तो ये आंखों के लिए है। आंखों से संबंधित जो भी प्रॉब्लम है, आंखों में थकान हो गई है, जैसे कई बार बहुत टीवी या कंप्यूटर या मोबाइल में काम करने के बाद आंखों में भारीपन हो जाता है, उसके लिए है। वीक आई के लिए बहुत अच्छा ये एक्यूप्रेशर पॉइंट है। तो पहले ये दोनों फिंगर्स को हमने स्टिमुलेट किया और ये आंखों में ये वाला पॉइंट है जो एक और, यहाँ पे भी आपको एक से दो मिनट के लिए स्टिमुलेट करना है। ये एक्यूप्रेशर की रिंग है, तो आप ये इंडेक्स फिंगर में एक मिनट के लिए इसको चला लेंगे। इससे हमारे जो ब्लड सर्कुलेशन होता है बेहतर हो जाता है, एनर्जी का प्रवाह अच्छा रहता है। इसको सेम मिडिल फिंगर में भी हम चलाएंगे। इसको आपको दोनों ही हाथों के इंडेक्स फिंगर में करना है। जो मैं बता रही हूँ उपचार, वो आपको दोनों ही हाथों में करना है। तो इसको आपको एक से दो मिनट चला लेना है। ये सभी के लिए फ़ायदेमंद है। और अंगूठे के ऊपरी वाले हिस्से में जहाँ पे हमने अभी आंखों का एक्यूप्रेशर पॉइंट आपको बताया था, यहाँ भी हम इसको चला लेंगे। तो ये हमारा स्टेप हो गया। अब इसके बाद हम यहाँ पे स्टार मैग्नेट लगाएंगे। तो स्टार मैग्नेट होता है, आपको दिखा देती हूँ इस प्रकार से, आप देख पा रहे होंगे ये स्टार मैग्नेट। अब हम एक टेप में ये दोनों स्टार मैग्नेट को लगाएंगे। इसको आपको स्टार मैग्नेट को कम से कम छः से आठ घंटे लगा के रखना है। तो इस प्रकार से लगाएंगे, आप देख पा रहे होंगे एक ही टेप में ये दोनों हमने लगा लिया है पास पास, जैसे आइस का पॉइंट है। तो ये देखिए हमने इसको यहाँ पे लगा लिया है और ये हम अपने पॉइंट पे यहाँ पे लगा देंगे। तो ये हमारा हो गया मैग्नेट थेरेपी। ये आपको दोनों ही अंगूठे के पॉइंट पे करना है। इसको आप ये वाले पॉइंट को आपको छः, ये जो हमने स्टार मैग्नेट लगाया है छः से आठ घंटे लगा के रखना है। और एक बात का आप ध्यान रखेंगे, जो हमने स्टिमुलेट किया है उसको खाली एक से दो मिनट करना है और जो हमने मैग्नेट लगाया है ये छः से आठ घंटे लगाना है। अच्छा रहेगा अगर आप रात को डिनर करके एक घंटे के बाद में आप लगाते हैं और सवेरे खोल देते हैं इसको, तो ये सबसे बेस्ट रहता है। या फिर दिन में लगा रहे हो तो आठ घंटे लगा के रखें। और इसको आप रीयूज़ कर सकते हैं, जैसे आज लगाया कल भी इसी को लगा सकते हैं। अच्छा, अब बता देती हूँ जिनके पास में अगर स्टार मैग्नेट नहीं है वो क्या कर सकते हैं। उनके लिए ये जो काली मिर्च होती है, ब्लैक पेपर होता है, ये हमने काली मिर्च को यहाँ पे लगा देना है डॉक्टर टेप में। और ये डॉक्टर टेप आपको आसानी से मेडिकल शॉप में कहीं भी मिल जाएगी। सेम हमको इसी पॉइंट पे यहाँ पे इस प्रकार से लगा देना है। आप चाहें तो एक इसके ऊपर और टाइट टेप लगा सकते हैं जिससे ये अच्छे से फिट हो जाए। तो ये आपको दोनों ही हाथों में करना है। तो ये हमारा हुआ आंखों के लिए ट्रीटमेंट। ये सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आपको ये अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप ये बता सकते हैं जिनको आंखों की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सभी को है, वैसे बच्चों से लेकर बड़ों को।
तो ये नेचुरल थेरेपी है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। रोजाना के दो मिनट का अभ्यास आपकी आंखों की जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे आप देखेंगे आंखों की रोशनी भी आपकी बरकरार रहेगी। आंखों की जो थकान है, आंखों में बार बार जो पानी आ जाता है, लाल हो जाती है, ड्राइनेस हो जाती है, उसमें भी आपको बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। अब हम दूसरा पॉइंट नोज़ का देखते हैं। तो ये हम निकाल लेते हैं। अब नोज़ का एक्यूप्रेशर पॉइंट जैसे मैंने अभी मार्क किया हुआ है, आप देख सकते हैं, ये है नोज़ का एक्यूप्रेशर पॉइंट। तो नोज़ जैसे ऊपर से हमारी रहती है पतली, नीचे मोटी, तो यहाँ पे ये आप इसको लोकेट करने का तरीका, जब आप अंगूठे को ऐसे करेंगे, एक उभरा हुआ हिस्सा आपको बीचों बीच दिखेगा, वो हमारे नोज़ का होता है। तो यहाँ पे आपको जिमी की सहायता से एक से दो मिनट स्टिमुलेशन कर लेना है। तो एक्टिवेट करने से वो ऑर्गन्स को पता चल जाता है कि यहाँ पे हीलिंग प्रोसेस शुरू हो गई है। तो ये हमको कर लेना है और ये सेम आपको दोनों ही अंगूठे के पॉइंट्स पे करना है। तो ये हमने पहले लोकेट किया, फिर उसके बाद इसको स्टिमुलेट किया। अब इसके बाद में हम थर्ड स्टेप करेंगे। यहाँ पे मैं लौंग लगा के दिखाऊंगी आपको। आप देख सकते हैं कि लौंग का जो शेप होता है हमारी नाक के अनुसार ही होता है, जैसे ऊपर से पतला, नीचे से थोड़ा मोटा। तो इसको अब हम लगाएंगे। आप डॉक्टर टेप लेंगे, डॉक्टर टेप में हम नोज का जो पॉइंट है वहाँ पे इसको लगाएंगे। और इसको लगाने का जो तरीका होगा वो इस प्रकार से होगा, देखेंगे आप। आप यहाँ पे इस प्रकार रखें और ऐसे ये आपका नोज का एरिया में आप यहाँ पे लगा दें, ये देखिए। और इसको अगर आप लगा रहे हैं दिन में छः से आठ घंटे लगाना है तो इसको एक एक घंटे में प्रेस करते रहें, हर एक घंटे में प्रेस करते रहें। आप चाहें तो एक और टेप इसमें लगा दीजिए जिससे ये टाइट रहेगा। अब ये लौंग जो हम लगाए हैं इसमें, इसका रीज़न होता है इसमें हीलिंग एनर्जी होती है, हीलिंग पावर होती है। और जो आपकी नोज, रनिंग नोज की प्रॉब्लम है, टिनाइटस की प्रॉब्लम है, या नाक में इचिंग हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा छींकें आ रही है, सर्दी जुकाम में बहुत अच्छा ये काम करता है। सेम आपको दूसरे हाथ में भी ऐसे ही लौंग लगा लेना है और इसको आप नियमित लगा सकते हैं। रात में लगाइए, सवेरे निकाल दीजिए, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इससे धीरे धीरे आप देखेंगे जो आपके नाक से संबंधित कोई प्रॉब्लम थी, साइनस में भी बहुत अच्छा वर्क करता है। तो ये सिंपल सी थेरेपी है पर इफेक्टिव बहुत है। ये sujok एक्यूप्रेशर थेरेपी से मैं बता रही हूँ आपको इसका एक्यूप्रेशर पॉइंट। तो ये हो गया नोज का एक्यूप्रेशर पॉइंट। अब इसको भी हम निकाल देते हैं। अब हम देखेंगे अपने दांतों के लिए। तो दांतों के लिए आप सिंपल सा कर सकते हैं रोजाना ये जो मैंने बताया है ये वाला पॉइंट, यहाँ पे आप एक से दो मिनट के लिए प्रेस कर सकते हैं। जैसे आपके राइट साइड वाले टीथ में पेन है तो यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे अभी मैंने बताया था आपको आईज का राइट साइड वाला भाग, सेम ऐसे अपने दांतों को भी आप कर सकते हैं। लेफ्ट साइड वाले टीथ में पेन है तो आप इस वाले एरिया में कर सकते हैं। तो ये आप रोजाना दो मिनट दिन में तीन बार यहाँ पे प्रेस कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारे दांतों का। अब सबसे बड़ी जो समस्या है सर दर्द की। सर दर्द बहुत ज़्यादा जिनको भी होता है, जैसे अभी तुरंत हो रहा है तो भले ही आपको वर्क नहीं करे, लेकिन जिनको बार बार होते रहता है, थोड़ा सा काम बढ़ गया है, स्ट्रेस हो गया, तो आप ये रोजाना यहाँ पे एक्यूप्रेशर पॉइंट, ये जो सर दर्द का है, हेड का पॉइंट है, यहाँ पे आप एक से दो मिनट के लिए दिन में दो से तीन बार यहाँ पे प्रेस करें।
आप देखेंगे नियमित के नियमित अगर आप करते हो इसको दो से तीन बार, तो जो बार बार सर दुखता था आपका वो देखेंगे कम होने लगेगा और धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। और सर दुखने का जो मेन कारण होता है वो थिंकिंग होता है, खूब ज़्यादा सोचना होता है। तो जो आज भी इस समय चल रहा है, थोड़ा सा अगर हम समझ जाएं कि ज़्यादा ना सोचा जाए, ज़्यादा ऐसी चीज़ों को देखा सुना ना जाए जो काम का नहीं है, क्योंकि ज़्यादा इन्फॉर्मेशन से भी headache, स्ट्रेस, डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम हो जाती है। तो जो ये वाला पॉइंट है आपके स्ट्रेस को भी कम करेगा, आपके डिप्रेशन को कम करेगा, तनाव को कम करेगा और सर दर्द भी अपने आप ठीक हो जाएगा। तो ये वाला पॉइंट हमारे सर दर्द का है। तो इसको आपको दोनों ही अंगूठे में ऐसे दबाते रहना है। और यहाँ पे आप जब दबाएंगे आप देखेंगे किसी पॉइंट पे ज़्यादा पेन होता है, जैसे सर का पॉइंट है हेड का, तो आप देखेंगे किसी पॉइंट पे एकदम ज़्यादा पेन है। जैसे आपके लेफ्ट साइड में दर्द है तो आप इस साइड भी दबा के देख सकते हैं, अंगूठे के इस साइड में। किसी किसी का जैसे एक सिर एक साइड के सर में दर्द होता है, आधा सर दर्द बोलते हैं जिसको, आप वहाँ भी दबा सकते हैं। और ये माइग्रेन में भी बहुत हेल्प करता है। और अगर आपको राइट साइड में पेन होता है तो राइट साइड वाले एरिया में हमको यहाँ पे इधर प्रेस करना है। तो ये रोजाना दो मिनट अभी लग रहा है देखने से, आप जब करने लगेंगे रोजाना, जैसे बाकी चीज़ें भी हम करते हैं इसको भी शामिल करेंगे, आपको काफ़ी इससे आराम मिलता है। क्या होता है ये पॉइंट्स जब हम दबाते हैं सीधा ये हमारे आँखों से संबंधित जो ऑर्गन वहाँ पे होती हैं, नसें, सेल्स, वहाँ तक हील होने शुरू हो जाते हैं। तो आपको इतना नहीं जानना है, बस आपके खाली पॉइंट्स को दबाएंगे, आप धीरे धीरे देखेंगे आपके सर का दर्द, तनाव, डिप्रेशन और जिनको नींद नहीं आती है उसके लिए भी बहुत अच्छा ये एक्यूप्रेशर पॉइंट है। ये आपको दोनों ही अंगूठे के अप साइड में करना है इसी प्रकार से, जैसे अभी मैंने बताया, प्रेस करके रखेंगे, रिलीज, प्रेस, रिलीज। अभी आप दबाएंगे आपको हल्का सा पेन भी होगा, अगर आपके सर में दर्द हो रहा होगा तो पेन भी होने लग जाएगा। यहाँ पे आप कर सकते हैं अखरोट जो आती है उसको सेम ऐसे डॉक्टर टेप में लगा के आप अपने सर वाले हिस्से में लगा के रख सकते हैं, इससे और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि अखरोट जो होता है हमारे ब्रेन के जैसा ही दिखता है और ये हमारे ब्रेन का ही जो पॉइंट है एक्यूप्रेशर पॉइंट। तो यहाँ पे आप दोनों साइड में, जैसे ये डॉक्टर टेप है, अखरोट को आप यहाँ पे लगा के बांध सकते हैं। बहुत इफेक्टिव और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। वीडियो अच्छी लगती हो कमेंट जरूर करें और शेयर भी करें, क्योंकि नेचुरल चीज़ें हैं, साइड इफेक्ट नहीं।